नमस्कार, आप देख रहे हैं nation news और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार विधानसभा चुनाव का शंखनाद जारी है। शंखनाद भी हो गया है, बिगुल बज चुका है और बिहार में चुनावी मौसम भी लगातार तीव्र गति से आगे बढ़ता जा रहा है, क्योंकि पहले चरण का मतदान हो चुका है और दो चरण के मतदान अभी होने बाकी है, जो कि आगामी 3 नवंबर और 7 नवंबर को होने हैं, जिसको लेकर बिहार के कोने कोने में हर एक राजनीतिक दल के नेता जनसभाओं को संबोधित करने में लगे हैं। और इसी कड़ी में आज बिहार पहुंचे हैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिन्होंने आज छपरा के पुलिस लाइन में जनसभा को संबोधित किया है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि छपरा के पुलिस लाइन में pm modi ने जनसभा की है और वहां पर भोजपुरी अंदाज में उन्होंने विपक्ष को घेरा है, एनडीए के विरोधियों पर निशाना साधा है। क्या कुछ कहा है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, हम आपको अभी थोड़ी देर में एक वीडियो दिखाएंगे, आप इस वीडियो में देखिए। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि मौके पर पीएम के साथ सीएम यानी कि प्रदेश के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी मौजूद रहे हैं। आप देखिए इस वीडियो को किस तरह जनसभा को संबोधित कर रहे हैं पीएम नरेंद्र मोदी।
घर से निकलना मुश्किल हो, बेटे बेटियों का निकलना मुश्किल हो, उस राज को चलाने वालों से बिहार क्या उम्मीद लगा सकता है? जिस राज में ये हाल रहा हो, वहां नए उद्योग लगाने की तो छोड़िए, उद्योग ही बंद हो जाएंगे, मिलें बंद ही होगी। एनडीए के विरोधियों से यही कह रहे हैं, एनडीए के वोट ना दे तो का तोहरे ने दे।
तो आपने देखा किस तरह pm modi विपक्ष को घेर रहे हैं, वो भी भोजपुरी अंदाज में, और साथ ही साथ एनडीए के विरोधियों को जमकर खरी खरी सुना रहे हैं। अपने भाषण से उन्होंने फिर से एक बार विपक्ष को जमकर हमला बोला है, विपक्ष पर जमकर निशाना साधा है। और आगामी 3 नवंबर में जो दूसरे चरण का मतदान होना है बिहार में, उसी के लिए मैं आपको बता दूं कि पीएम नरेंद्र मोदी बिहार के छपरा पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने जनसभा को संबोधित किया था। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि मौके पर पीएम के साथ सीएम नीतीश कुमार भी मौजूद रहे। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत और बिहार विधानसभा चुनाव के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ, देखते रहिए nation news को। धन्यवाद।